Dr lal pathlabs franchise में 20% का मार्जिन प्रोवाइड करा रही है, यानी कि अगर आपने एक महीने में 1 लाख रुपीस का टर्नओवर क्रिएट किया तो बीस हज़ार रुपये का आपका नेट इनकम होगा। उसी तरीके से जितना ज़्यादा आपका टर्नओवर बढ़ेगा उतना ही ज़्यादा आपका इनकम होते रहेगा। लेकिन इस, लेकिन इस बिजनेस का इंटरेस्टिंग पॉइंट ये है कि इसके लिए आपको अपना मेडिकल का डिग्री होना अनिवार्य नहीं है। सबसे लोगों को प्रॉब्लम यही होता है कि चूंकि ज़्यादातर लोग यहाँ पे मेडिकल बैकग्राउंड के हैं नहीं, बी फार्मा, डी फार्मा या मेडिकल से रिलेटेड और भी जो बीएससी वगैरह हैं तो वो है नहीं, तो क्या वो ले सकते हैं कि नहीं ले सकते हैं? आंसर है ले सकते हैं, लेकिन वो कैसे ले सकते हैं इस वीडियो के अंत में मैं आपको बताऊंगा। दूसरी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि डॉक्टर लाल पाथ लैब का अगर आप फ्रेंचाइजी ले रहे हैं तो इसके लिए आपको खुद फुल टाइम वहाँ पे बैठने की ज़रूरत नहीं है। आप चाहें तो स्टोर को मैनेज कर सकते हैं। स्टोर को मैनेज करने के लिए करना ही क्या होता है, एक आपको सीसीटीवी कैमरा लगाना है। दूसरी बात, वहाँ पे दो बंदे रहेंगे, एक जो काउंटर पे बैठेगा और एक जो कलेक्शन के लिए जाएगा। इन दोनों को आपको बस फ़ोन से मैनेज करते रहना है, क्योंकि डॉक्टर लाल पाथ लैब का जो भी ऑर्डर आता है ऑनलाइन तो वो आपको पता चल जाएगा, वो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे शो करता है, मेल पे शो करता है कि आपने इस मंथ में इतने ऑर्डर लिए और ये सारे काम किए। लेकिन बात इसमें यह आती है कि अगर ऑफलाइन ऑर्डर के लिए कोई पर्सन जा रहा है तो उसको हम कैसे मैनेज करें, तो उसके लिए तो बस मैनुअल ही है और दूसरा कोई ऑप्शन है नहीं। डॉक्टर लाल पाथ लैब भारत की बहुत ही पुरानी कंपनी है, इतनी पुरानी है, 1949 का कंपनी का एस्टेब्लिशमेंट है। इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं आप में से 100% लोग उस टाइम में थे भी नहीं, बिल्कुल मैं भी नहीं था। सो ये इतनी पुरानी कंपनी है और पूरे ऑल ओवर इंडिया में इनके 233 लोकेशन पर अभी के डेट में कलेक्शन सेंटर हैं और इनके सेंट्रल लैब्स भी हैं। हर स्टेट में एक दो सेंट्रल लैब होता है जनरली। जो कंपनी का रेवेन्यू है वो लगभग 2200 करोड़ रुपए के आसपास में रेवेन्यू है। अब एक चीज आप समझिए कि ये काम करता कैसे है, डॉक्टर लाल पाथ लैब में आपको लेना क्या है और आपको क्या काम क्या करना है। डॉक्टर लाल पाथ लैब का फ्रेंचाइजी में बेसिकली वो सैंपल कलेक्शन का फ्रेंचाइजी देते हैं, यानी कि आपने जो भी फ्रेंचाइजी आप लेंगे उस जगह पर आपको सिर्फ और सिर्फ सैंपल कलेक्ट करना है अपने आसपास के एरिया का। कितना एरिया आप ले सकते हैं, तो जनरली 5 किलोमीटर के रेंज का एरिया मोर देन इनफ होता है, उतना भी बहुत ज़्यादा मैं बता दिया, 2 से 3 किलोमीटर बहुत ज़्यादा हो गया, उसके ज़्यादा फिर ले ही नहीं पाओगे आप, क्योंकि फिर आने जाने का कॉस्टिंग आपका बढ़ते जाता है। तो इसीलिए आप लगा के चलिए कि 3 से 4 किलोमीटर के आसपास का जो भी पॉपुलेशन होगा आप वहाँ का सैंपल कलेक्शन करेंगे। और ये सैंपल कलेक्शन हो सकता है ऑफलाइन भी, यानी कि कोई डायरेक्ट आपके यहाँ आया और बोला कि मेरा सैंपल ले लीजिए, या नहीं तो ऑनलाइन वो ऑर्डर ले लेगा, या नहीं तो कंपनी की तरफ से आपको ऑर्डर मिल जाएगा कि आपको यहाँ पर जाकर सैंपल कलेक्शन करना है। सैंपल कलेक्शन करने के बाद आपके यहाँ से, आपके सैंपल कलेक्शन सेंटर से लैब का टेक्नीशियन आएगा डॉक्टर लाल पाथ लैब का, और वो सैंपल कलेक्शन का सारा सैंपलिंग लेके मेन लैब में ले जाएगा। वहाँ पर उसका जांच होगा और जो भी रिपोर्ट है ये ऑनलाइन हो जाता है।
अब आप इसी रिपोर्ट को डाउनलोड करके अपने क्लाइंट को प्रोवाइड कर सकते हैं। सो बेसिकली काम का जो स्ट्रक्चर है वो कुछ यही तरीके का स्ट्रक्चर है। डॉक्टर लाल पैथ लैब में हर टाइप का जांच होता है। जनरली इसमें ब्लड से रिलेटेड होता है, यूरिन से रिलेटेड होता है, स्टूल से रिलेटेड होता है और मेजर जांच जो भी है वो इसी से काम अपना हो जाता है। डॉक्टर लाल पैथ लैब का अगर आप फ्रेंचाइजी लेने के लिए जा रहे हैं तो किस तरीके का आपको लोकेशन चुनना चाहिए। देखिए, लोकेशन आप जहां भी रखें, लेकिन आपको जो जगह है, जो भी आपका दुकान है, जो शॉप रहेगा, वो ग्राउंड फ्लोर पे ही रखना चाहिए। फर्स्ट फ्लोर पे आपको अब नहीं मिला तो आप वहाँ पे रख लीजिए, लेकिन रिकमेंडेड होता है ग्राउंड फ्लोर। ग्राउंड फ्लोर क्यों? क्योंकि जो भी पेशेंट अपना जांच देने के लिए आएंगे ज़्यादातर बीमार होते हैं, जो सीढ़ी नहीं चढ़ सकते हैं। अगर लिफ्ट का सुविधा है तब तो कोई बात नहीं है, नहीं तो सीढ़ी चढ़ना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। इसीलिए प्रेफर करती है कंपनियाँ कि ग्राउंड फ्लोर पे रहे। सो पहला नंबर पॉइंट है लोकेशन कहाँ देख रहे हैं आप। लोकेशन देखिए जहाँ पे मेडिकल का आसपास में अगर शॉप है या डॉक्टर्स बैठ रहे हैं उस जगह पे आप देख सकते हैं, या नहीं तो आप मेन मार्केट में देख सकते हैं, या वैसा रेसिडेंशियल एरिया में देख सकते हैं जहाँ पर एक अच्छी खासी पॉपुलेशन वहाँ पे रह रही होती है, तो वो जगह पे आप चुन सकते हैं। लोकेशन के बाद बात करें एरिया कितना चाहिए वो, तो एरिया ज़्यादा नहीं चाहिए होता है, इसमें 10 बाई 10 स्क्वायर फीट के आसपास का एरिया इसमें चाहिए होता है। इस 10 बाई 10 स्क्वायर फीट एरिया के अलावा आपको एक वॉशरूम भी प्रोवाइड करवाना होगा, या तो आप उसी में करवा लीजिए या नहीं तो जिस भी कंपाउंड में आप ले रहे हैं उसमें आपको वॉशरूम शो करना होगा कि यहाँ पे वॉशरूम है। क्यों है? क्योंकि यूरिन कलेक्शन के लिए वॉशरूम जनरली चाहिए होता है, इसीलिए कंपनी वॉशरूम मैंडेटरी मांगती है कि आपके जहां भी आप ले रहे हैं वहां पे आपका वॉशरूम होना चाहिए।
ये है कंपनी का ऑफिशियल वेबसाइट lal pathlabs dot com. यहाँ पर आकर सबसे पहले हम आपको दिखलाते हैं कुछ चीज़ें जो आपको जाननी चाहिए। सो नंबर वन यही है कि पूरे ऑल ओवर इंडिया में दस हज़ार से ज़्यादा हॉस्पिटल और क्लिनिक के साथ इन्होंने पार्टनरशिप किया हुआ है। नेक्स्ट हो गया इसमें पाँच हज़ार प्लस टेस्ट के मेन्यू है, पैंतालीस सौ पेशेंट सर्विसेज सेंटर है। स्मार्ट रिपोर्ट ये प्रोवाइड कराते हैं, यानी कि कोई भी रिपोर्ट को डाउनलोड कर सकता है। क्या क्या टेस्ट कंपनी प्रोवाइड कराती है तो वो आपको यहाँ पर दिख जाएगा। व्यू ऑल अगर आप करेंगे तो आपको यहीं से दिख जाएगा, या नहीं तो आप सर्च टेस्ट एंड पैकेजेस के तौर पे आप सर्च करके देख सकते हैं। इनफर्टिलिटी हो गया, विटामिन डी हो गया, एलर्जी हो गया, लीवर हो गया, हार्ट हो गया, लंग्स हो गया, किडनी हो गया, सीबीसी हो गया, थायराइड हो गया, यानी कि लगभग इतने काइंड ऑफ टेस्ट ये प्रोवाइड कराते हैं। ये लाइफ स्टाइल और डिसऑर्डर का टेस्ट हो गया। कंडीशन की अगर हम बात करें जैसे एबॉर्शन हो गया, एसिड बेस्ड इम्बैलेंस हो गया, एलर्जी हो गया, डायबिटीज, एड्स हो गया। अल्फाबेट पर भी आप क्लिक करके सर्च कर सकते हैं। प्राइजिंग की बात करें तो यहाँ पे प्राइजिंग आपको बेसिक प्राइजिंग दिख रहा होगा, बात बाकी वो डिपेंड करता है कि कौन सा पैकेज कोई भी क्लाइंट ले रहा है। सो इस तरीके से ये चीज़ें काम कर रही हैं। और चूंकि doctor lal path lab generally घर पे ही कलेक्शन का सुविधा प्रोवाइड कराता है, तो अभी की डेट में इन्होंने अपने आप को अपग्रेड भी किया हुआ है। सो ये एक अच्छी बात है। जो भी इनके टेस्ट हैं वो देखिए सर्टिफाइड हैं और प्रॉपर वे में इनको एक्रीडेशन मिला हुआ है। जाहिर सी बात है उन्नीस सौ उनचास की कंपनी है तो इसको एक्रीडेशन न मिले ऐसा हो ही नहीं सकता है।
इतना कुछ देखने के बाद अगर आप एक्साइटेड हो गए हैं कि हम डॉक्टर लाल पैथ लैब का फ्रेंचाइज़ी लेंगे। सो आइए अब हम लोग देखते हैं how to apply for franchisee.
Dr lal path lab का ये है official website lal path labs dot com. यहाँ पे सबसे टॉप में आना है आपको बिजनेस पार्टनरशिप पर, यहाँ पर आपको करना है क्लिक। क्लिक करने के बाद आपको कुछ कुछ चीज़ें यहाँ पे दिख रही होंगी, इसको आप पढ़ लीजिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। और यहाँ पे पहले ही पे लिखा हुआ है कि बिकम अ फ्रेंचाइजी, आपको इसी पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जो एलिजिबिलिटी में दिख रहा है वो 250 स्क्वायर फीट के आसपास एरिया ये लोग मांग रहे हैं, लेकिन मैं आपको बताऊं 100 स्क्वायर फीट में मैंने कई, कई सारे देखे हैं, तो आप देख लीजिएगा, आपके पास अगर उतना है तो ठीक है, नहीं तो आप कम में भी ट्राई आप कर सकते हैं। Preferred from medical experience background, prefer तो देता जरूर है, बट बिना मेडिकल बैकग्राउंड के भी हो जाता है। और कैसे होता है तो जो, जो भी आप स्टाफ रखेंगे उसके पास ये एक्सपीरियंस होना चाहिए, उसको इतना नॉलेज होना चाहिए। आप उसके डिग्री के बेसिस पर आप ये फ्रेंचाइजी लेंगे कि आपके पास वैसा स्टाफ है, टेक्नीशियन है। और फिर आप एक बार जब फ्रेंचाइजी ले लिए तो फिर आप ले लिए, बस करते रहना इसी में। नेक्स्ट अगर बात कर ले कि कितना इन्वेस्टमेंट चाहिए होगा तो कम से कम 3 से 4 लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट मांग रहा है। गुड रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट इन्होंने ऑलरेडी रखा हुआ है, ट्रस्टेड है, लार्जेस्ट डायग्नोस्टिक्स का चेन है। इसके बाद ये सारी चीज़ें पढ़ लीजिएगा और यहाँ पर आके आपको अप्लाई कर लेना है। अप्लाई पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो कुछ डिटेल यहाँ पे मांग रहा है, मैं एक एक चीज़ पढ़ देता हूँ। सबसे पहले पूछ रहा है फर्स्ट नेम, दूसरा हो गया लास्ट नेम। आप में से कुछ लोग होंगे जिनका फर्स्ट नेम ही होता है, लास्ट नेम होता ही नहीं, तो क्या करें। अगर लास्ट नेम नहीं है तो फर्स्ट नेम को ही आप यहाँ पे टाइप कर दीजिए डबल, यही चलता है। एयरलाइंस में भी सेम काइंड ऑफ चलता है। नेक्स्ट इसमें डालना है आपको पिन कोड, कौन से स्टेट से हैं आप वो सेलेक्ट कर लीजिए, कौन से सिटी से हैं आप वो सेलेक्ट कर लीजिए, क्या बिजनेस प्रोफेशन है आपका, आप टेक्नीशियन हैं या डॉक्टर हैं, बिजनेसमैन हैं, क्या है। देखिए बिजनेसमैन मैं आपको पहले ही बता रहा था ना कि बिजनेसमैन फ्रेंचाइजी ले रहे हैं, आप खुद खून खींचने के लिए नहीं जाएंगे, इसीलिए बिजनेसमैन में यहाँ पे दिया हुआ है। फिर यहाँ पे ईमेल आईडी आपको डालना है, मोबाइल नंबर डालना है। मोबाइल नंबर जैसे ही आप डालेंगे ओटीपी जनरेट होगा, ओटीपी यहाँ पे डाल के तब कर देना है सबमिट। सबमिट करने के बाद आपको वेट करना होगा, कम से कम 1 वीक के आसपास का आपको वेट करना चाहिए। हो सकता है कि पहले भी कंपनी की तरफ से कॉल बैक आ जाए, अदरवाइज 1 वीक आप मान के चलिए कि टाइम आपको लगेगा। सारा प्रोफाइल आपका चेक करेगी कंपनी और सब कुछ ठीक ठाक लगा तो आपको फ्रेंचाइजी मिल जाएगा।
सो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much, take care, bye bye.